Good morning class. इससे पहले हमने बात करी थी काइंड्स ऑफ सेंटेंस के बारे में, ठीक है? और मैंने सारे जो टाइप्स होते हैं, जो काइंड्स हैं, वो हमने उसके बारे में विथ एग्जांपल आपको डिस्कस करके बताया था, ठीक है? आपने होमवर्क करके भी भेजा है, बहुत ही अच्छा है, ठीक है? बहुत से बच्चों ने होमवर्क करके भेजा है जिसमें most of the sentence correct हैं, तो इसका मतलब है कि आपको समझ में आ रहा है। अगर जिसको नहीं आ रहा है वो आप हमसे दोबारा पूछ सकते हैं, ठीक है? पर्सनल मैसेज में अगर कोई भी सेंटेंस है जहाँ पे आपको कोई भी दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है? तो आज हम क्या करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे किसके बारे में, काइंड्स ऑफ सेंटेंस के बारे में, ठीक है? एक्सरसाइज इसीलिए की जाती है ताकि जितना भी आपने पढ़ा है क्या आपको वो आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है? तो इसको क्या मान के चलिए, एक अपना एनालिसिस मान के चलिए कि हमको ये चीज़ आई या नहीं आई, ठीक है? तो देखिए क्या है, study the grammar, study the example and tell the kinds of each of the following sentence. ये कुछ सेंटेंस लिखे गए हैं, मैंने लाइन भी छोड़ी है इसके नीचे, तो जैसा ये काम है वैसे ही आप अपनी कॉपी में करेंगे। पहले सेंटेंस लिखेंगे, ठीक है? जैसे first sentence is the sun rises in the east. आपको पता लगाना है कि ये कौन से टाइप का सेंटेंस है, अफर्मेटिव है, नेगेटिव है, इंट्रोगेटिव है, ऑप्टेटिव है, कौन सा सेंटेंस है, ठीक है? और उसका आंसर आपको यहाँ पर लिख देना है लाइन के नीचे। फिर आपको लाइन छोड़नी है, सेकंड को, सेकंड सेंटेंस लिखना है, फिर उसके बारे में लिखना है, ठीक है? आपकी आसानी के लिए मैं आपको इनकी एक्सप्लेन कर दूं कि क्या है। The sun rising in the east, sun जो है वो पूरब से उगता है, ठीक है? Sita is not a good girl, Sita एक अच्छी लड़की नहीं है, ठीक है? ये कौन से टाइप का सेंटेंस है आपको यहाँ पे लिखना है। Why have you come late again, question mark है, ध्यान रखिए, बहुत ही सिंपल तरीका अगर आपने सीखा है तो। Why have you come late again, तुम फिर से लेट आए, ऐसा क्यों, ठीक है? Do you not wash your clothes daily, क्या आप अपने कपड़े रोज़ नहीं धोते हैं, ये कौन से टाइप का सेंटेंस है। फिर है स्टडी रेगुलरली, पढ़ा रोज़ पढ़ाई करें, ठीक है, ये सेंटेंस है। फिर है please wait till I come, मेरे आने तक प्लीज़ वेट करना, तो ये कौन से टाइप का है। How grand the Taj is, ठीक है, ताजमहल की बात हो रही है तो कहा जा रहा है कि वाह ताजमहल जो है वो कितना बड़ा है। May God grant you a long life, भगवान करे कि आपकी उम्र लंबी हो। Do not make a noise here, यहाँ पर शोर मत करो। Smoking is not good for health, जो स्मोकिंग है वो हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है, ठीक है। How bad, कितना बुरा हुआ, है ना। तो ये सेंटेंस क्या है, कुछ सेंटेंस मैंने बनाए हैं, आप इसको यहाँ पर लिख के मुझे भेजेंगे कि ये कौन से टाइप के क्वेश्चंस हैं, ठीक है, कौन से टाइप के सेंटेंस है, इंट्रोगेटिव है, अफर्मेटिव है, नेगेटिव है या ऑप्टेटिव है, ठीक है। जितने भी हमने काइंड्स ऑफ सेंटेंस करे हैं तो ये आप मुझे पर्सनल मैसेज में ये काम करके दिखाएंगे, ओके।